Hello everyone, I welcome you all to Divine Learning classes. आज हम लोग चैप्टर नाइन का पार्ट सेकंड डिस्कस करेंगे, जिसमें हम एक्सरसाइज नाइन सी के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। स्टार्ट करते हैं फिर। Exercise nine C first question में देखिए क्या है। If nine is added to a certain number the result is thirty six, find the number. इसमें आपका क्या दिया गया, क्या स्टेटमेंट है कि किसी सर्टेन नंबर में नाइन ऐड किया जाता है तो रिजल्ट क्या होता है, थर्टी सिक्स। तो आप इसे कैसे सॉल्व करोगे, आप लिख लेना ऐसे, let the required number be x. तो आपका दिया गया क्या है क्वेश्चन में, किसी सर्टेन नंबर में अगर नाइन को ऐड किया जाता है तो क्या मिल जाता है, thirty six, result thirty six. तो x की वैल्यू फाइंड करनी होगी, x is equal to thirty six और ये नाइन आपका सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, x is equal to क्या आ जाएगा, ट्वेंटी सेवन। तो यही आपका क्या हो गया, x का वैल्यू हो गया। ओके, इसी तरह से आप, आपको सेकंड क्वेश्चन भी सॉल्व करना है। कुछ पॉइंट्स को आप ध्यान में रखिएगा इस एक्सरसाइज में, आपको इस तरह के जब स्टेटमेंट देखने को मिलेंगे, जैसे ट्वाइस होगा, ट्वाइस का मतलब क्या होता है, दो गुना, थ्राइस होगा मतलब क्या हो गया, तीन गुना। ठीक है, जिस भी इक्वेशन में अगर ट्वाइस या थ्राइस की बात होगी तो आप दो या थ्री से टू, टू या थ्री से मल्टीप्लाई करोगे। अगर इसमें एज के भी कुछ क्वेश्चन आपको मिलेंगे, इस तरह से लिखा गया होगा आफ्टर एट इयर्स या टू इयर्स, जब भी आफ्टर के after eight years two years जब भी इस तरह से बात होगी तो आपको उस इक्वेशन में प्लस करना होगा। जो भी आपका डेटा होगा, एट होगा तो एट को प्लस करेंगे, टू होगा तो टू प्लस करेंगे, जब भी आफ्टर होगा। लेकिन जब बिफोर करके होगा, बिफोर फाइव ईयर्स, ठीक है, बिफोर नहीं होगा, बिफोर भी हो सकता है, तो आप वहाँ पे क्या करोगे, बिफोर हो या फिर इस तरह से फाइव ईयर्स अगो मतलब होता है पाँच साल पहले, या फिर सिक्स ईयर्स एगो, जब भी ईयर्स एगो करके होगा तो आप क्या करोगे, उस इक्वेशन में सब्ट्रैक्ट करोगे, जो भी आपका नंबर होगा। फाइव होगा तो फाइव को सब्ट्रैक्ट करोगे, सिक्स होगा तो सिक्स सब्ट्रैक्ट करोगे। ठीक है, तो आइए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सेकेंड आपसे सॉल्व हो जाएगा। देखिए फोर टाइम्स है, टाइम्स का मतलब क्या हो गया, मल्टीप्लाई। क्वेश्चन नंबर फोर हम डिस्कस करेंगे। The sum of three consecutive natural numbers is one hundred fourteen. तीन लगातार नेचुरल नंबर का सम कितना है, वन हंड्रेड फोर्टीन है। तो पूछा जा रहा है कि वो नंबर क्या होंगे। तो चलिए इस क्वेश्चन को हम डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, Let the three consecutive natural numbers be, पहला आपका x हो गया, दूसरा हमने मान लिया x plus one और तीसरा x plus two. ये आपके थ्री कंसेक्यूटिव नेचुरल नंबर्स हो गए। कहा जा रहा है इनका सम, इन तीनों नंबर का सम। सम का मतलब क्या हो गया, ऐड करेंगे x में x plus one फिर x plus two. Add करने पर इनका जो सम है वो दिया गया है वन हंड्रेड फोर्टीन। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, x plus x plus x कितना हो गया, three x, one plus two कितना हो गया, थ्री प्लस में, और इधर इक्वल के बाद क्या है तो वन हंड्रेड फोर्टीन है। ओके, अब x की वैल्यू फाइंड करते हैं तो थ्री को वहाँ भेजेंगे, सब्ट्रैक्ट हो जाएगा तो क्या आ जाएगा वन वन वन। अब थ्री से इसको डिवाइड करना है तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, तो x की वैल्यू आ गई थर्टी सेवन। तो एक नंबर आपको मिल गया थर्टी सेवन, तो दूसरा क्या हो जाएगा, इसी तरह से यहाँ पे आप देख लीजिए x plus one यानी कि थर्टी सेवन प्लस वन क्या हो जाएगा, थर्टी एट हो गया। ठीक है, x plus two मतलब कि थर्टी सेवन प्लस टू क्या हो जाएगा, थर्टी नाइन। तो ये थ्री कंसेक्यूटिव नेचुरल नंबर्स हो गए, थर्टी सेवन, थर्टी एट और थर्टी नाइन। ठीक है, ओके, तो ये क्वेश्चन नंबर फोर का हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे अब हम मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फाइव का देख लीजिएगा आप क्या है, when Raju multiply a number by seventeen. यहाँ पे इक्वेशन में लिख रही हूँ, राजू किसी सर्टेन नंबर में सेवनटीन से क्या करता है, मल्टीप्लाई करता है और उस प्रोडक्ट में फोर ऐड करता है तो उसे क्या मिलता है, टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। तो आप ये इक्वेशन देख लीजिए, सेवनटीन में एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे और फोर को ऐड करना है तो क्या मिलता है, टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। अब यहाँ पर ये इक्वेशन सॉल्व कीजिएगा, एक्स का वैल्यू मिल जाएगा आपको। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number six, if a number is tripled and the result is increased by five we get fifty, find the number. इसमें कहा जा रहा है कि अगर किसी नंबर का ट्रिपल, ट्रिपल का मतलब तीन गुना है और उसमें रिजल्ट में फाइव को इंक्रीज़ कर देते हैं, किसी नंबर का तीन गुना हो गया और उसमें रिजल्ट में इसमें फाइव इंक्रीज़ कर देते हैं तो हमें क्या मिलता है, फिफ्टी। इक्वल करेंगे फिफ्टी। अब इसको आप सॉल्व कर लीजिएगा, एक्स की वैल्यू फाइंड कर लेंगे। ठीक है, ओके, नेक्स्ट है question number seven, find two numbers such that one of them exceeds the other by eighteen and their sum is ninety two. आपको बताना है कि दो नंबर्स है जिसमें से एक जो है उसमें क्या होता है एटीन ऐड किया जाता है, एक नंबर आपका एक्स है और दूसरा जो है वो उसमें एटीन क्या है ज़्यादा है, एक्सीड का मतलब ज़्यादा है, तो दूसरा एक्स प्लस एटीन हो गया। दोनों का सम कहा जा रहा है ना, देयर सम इज़ 92, इनका सम, तो दोनों का सम करेंगे तो क्या आ जाएगा 92। अब इसको आपको सॉल्व करना है, x प्लस एक्स क्या हो गया टू एक्स हो गया, प्लस हो गया 18 और इधर आपका 92। अब इसका x का वैल्यू आपको फाइंड करना है, two x is equal to ninety two में ये सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आपका आएगा 74, x की वैल्यू क्या आ जाएगी 37। तो एक आपको दिख गया, एक नंबर क्या है 37 है, तो दूसरा क्या हो जाएगा thirty seven plus eighteen add करेंगे क्या आ जाएगा आपका 55, 55 ही आपका आंसर हो गया। ठीक है, ओके नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर एट आपसे सॉल्व हो जाएगा, बिल्कुल वैसे ही है क्वेश्चन ये, ये आप सॉल्व कीजिएगा। Question number nine, find two numbers such that one of them is five times the other and their difference is one thirty two. आपको दो नंबर्स में से दिया गया है कि एक नंबर जो है दूसरे का फाइव टाइम्स है और उनका डिफरेंस है वन थर्टी टू। इसी के जैसा है, वहाँ पे सम हो रहा था, यहाँ पे डिफरेंस है। तो चलिए इसे सॉल्व कर लेते हैं। Question number nine, let first lest one of let one of the number be x and other number be five into x. अब देखिए क्वेश्चन में कहा जा रहा है इन दोनों का difference five into x minus x, difference क्या है तो वन थर्टी टू है। अब यहाँ पे four into x is equal to one thirty two, x की वैल्यू फाइंड करेंगे फोर से डिवाइड करके, फोर थ्री ज़ा फोर थ्री ज़ा, तो एक नंबर क्या आ गया थर्टी थ्री। तो आपको लिखना है other number is equal to five multiply thirty three is equal to one six five, one hundred sixty five. ये आपका दूसरा नंबर हो गया, ये, ये पहला नंबर और ये दूसरा नंबर। ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर नाइन का हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, एक सेकेंड। हम्म, क्वेश्चन नंबर टेन में देखिए क्या है, the sum of two consecutive even number is seventy four. दो लगातार इवन नंबर का सम क्या है, सेवेंटी फोर है। ये दोनों नंबर, दोनों क्वेश्चन जो है एक जैसे ही है, इसमें ऑड कहा जा रहा है, इसमें इवन कहा जा रहा है। तो इवन वाले में आप क्या करोगे, टू कंसेक्यूटिव इवन नंबर, आपको इक्वेशन में बता रही हूँ, आप लिख लेना, x plus x plus two, ये आपका सेकेंड इवन नंबर और ये आपका फर्स्ट इवन नंबर, ठीक है। एक्स हो गया पहला और सेकंड हो गया ये एक्स प्लस टू क्या हो गया दूसरा, इन दोनों का सम क्या है सेवेंटी फोर। इसे आपको सॉल्व करना है, x plus x two x plus two is equal to seventy four. इसे आप सॉल्व कीजिएगा, एक्स का वैल्यू आएगा, तो एक्स का जो वैल्यू आएगा वो आपका फर्स्ट इवन नंबर हो गया और एक्स में आप टू ऐड करोगे तो आपका सेकेंड इवन नंबर हो गया। ओके, तो इलेवन वाले में देखिए आपको थ्री कंसेक्यूटिव ऑड नंबर लिखना है। तो पहला ऑड नंबर आपका क्या होगा, एक्स हो गया, दूसरा ऑड नंबर आपका क्या हो गया, एक्स प्लस टू हो गया, और तीसरा ऑड नंबर आपका हो गया एक्स प्लस फोर। इन तीनों का सम क्या है, देखिए सम क्या दिया गया है आपका ट्वेंटी वन। सम क्या है ट्वेंटी वन है। सम का बीच में आपको साइन देना होगा, सबको ऐड कीजिए, x plus x plus x three x plus two plus four six is equal to twenty one. तो यहाँ से आप एक्स की वैल्यू निकालेंगे और इस इन तीनों में रख देंगे तो आपको वो तीन ऑड नंबर्स मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये आप नाइन और टेन और इलेवन आप खुद से सॉल्व कर लेना। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए यहाँ से आपके एज वाले क्वेश्चन है। Reena is six year older than her brother Ajay. Reena जो है अपने भाई अजय से छः साल क्या है, ओल्डर है, ओल्डर मतलब बड़ी है। If the sum of their ages is twenty eight years, अगर उनके एज का सम कितना है ट्वेंटी एट ईयर्स है, तो पूछ रहा है कि what are their present age, उसका प्रेजेंट एज क्या होगा। तो देखिए इस टाइप की क्वेश्चन को कैसे बनाते हैं, मैं इसका एक लैंग्वेज टाइप में आपको बता रही हूँ, बाकी क्वेश्चन में मैं आपको इक्वेशन समझा दूंगी, आप उसे खुद से लैंग्वेज में लिख के सॉल्व कर लेना। ओके, तो चलिए जैसे आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है तो आपको लिखना होगा let the present age of Ajay. Ajay का क्यों मानना है, क्योंकि यहाँ पे कहा जा रहा है क्वेश्चन में कि अजय से वो क्या है सिक्स इयर्स ओल्डर है, अजय से वो छः साल बड़ी है, तो अजय का हमने मान लिया एक्स, ठीक है, अजय का मान लिया x. So the present age of present age of किसका? रीना का। प्रेजेंट एज क्या हो जाएगा रीना का? इससे सिक्स इयर्स ओल्डर है तो आपको लेना होगा एक्स में सिक्स ऐड करके। सिक्स ज़्यादा है तो सिक्स आपने ऐड किया, ठीक है? उसके बाद आप, आपको कहा जा रहा है कि उनके एजेस का सम, इन दोनों का सम, तो आप लिखोगे ऐसे अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन, ऐसे आप लिख लीजिएगा, x plus x plus six, sum कितना है दोनों का? ट्वेंटी एट ईयर्स। अब इसे ऐड कीजिए, x plus x आपको टू एक्स मिला प्लस सिक्स, और इधर आपका क्या हो गया? ट्वेंटी एट ईयर्स। अब यहाँ से आप x की वैल्यू निकाल लेंगे, मैं यहाँ बता रही हूँ स्पेस नहीं है। X की वैल्यू क्या आएगी? सिक्स इधर सब्ट्रैक्ट हो जाएगा तो आएगा आपका ट्वेंटी टू। ट्वेंटी टू में हम टू से डिवाइड करेंगे, ट्वेंटी टू में हम टू से डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा? इलेवन आ जाएगा। तो x की वैल्यू आ गई इलेवन ईयर्स। तो ये किसकी एज हो गई? तो आपका अजय की एज क्या हो गई? इलेवन ईयर्स। और रीना की एज कितनी होगी? तो इलेवन में हमको क्या ऐड करना होगा? सिक्स। तो यहीं पे देखिए लिख दे रही हूँ इलेवन प्लस सिक्स क्या मिल जाएगा आपको? सेवनटीन ईयर्स। ठीक है, सेवनटीन ईयर्स किसकी एज हो गई? रीना की। वो आप नेक्स्ट लाइन में लिख लीजिएगा। ठीक है, तो ऐसे ही बनाना है आपको लैंग्वेज वाला जो क्वेश्चन है बाकी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए क्या है। Question number thirteen, Deepak is twice as old as his brother Vikas. Deepak जो है अपने भाई विकास से ट्वाइस है, दो गुना बड़ा है। ठीक है, if the difference of their ages be eleven years, अगर उनके एज का डिफरेंस इलेवन ईयर्स है तो उनका प्रेजेंट एज बताना है। तो देखिए इक्वेशन मैं आपको बता रही हूँ, सिर्फ आप इक्वेशन में ऐसे लिख लेना, एक सेकेंड। देखिए यहाँ पे कहा गया है Deepak is twice, Deepak twice है किसका? विकास का, और उनका डिफरेंस। तो देखिए मैं लिख रही हूँ यहाँ पे कि विकास की प्रेजेंट एज क्या है, विकास प्रेजेंट एज मान लिया मैंने एक्स है, let Vikas present age x है, तो दीपक की एज क्या हो जाएगी? आप वैसे ही लिखना जैसे मैंने बताया था, Deepak present age is equal to क्या होगी, इसकी ट्वाइस है तो टू इंटू एक्स हो गया। अब इन दोनों का डिफरेंस कितना है, इलेवन ईयर्स है। डिफरेंस मतलब टू एक्स में आपको एक्स सब्ट्रैक्ट करना होगा, two x minus x is equal to eleven है तो इलेवन लिख दिया। अब देखिए सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आ जाएगा एक्स और यहाँ पे इलेवन, तो ये एक्स जो इलेवन जो आया है ये किसका एज है, तो विकास का। दीपक की एज क्या होगी, तो आपको क्या करना होगा, टू एक्स करना होगा, टू में इसमें मल्टीप्लाई करना होगा। ठीक है, तो two into x is equal to क्या आ जाएगा आपका, Two multiply eleven is equal to twenty two years. ये आपका दीपक का एज हो गया और ये आपका विकास का एज हो गया, ठीक है। प्रेजेंट एज दोनों का हो गया। तो ये क्वेश्चन नंबर आपका थर्टीन था। एक सेकेंड, ये देखिए मैंने आपको बता दिया है, आप सही से इसका लैंग्वेज लिखेंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए क्या है, question number fourteen, Mrs Goyal is twenty seven years older than her daughter Rekha. Mrs Goyal जो है वो अपनी डॉटर रेखा से ट्वेंटी सेवन ईयर्स क्या है, ज़्यादा है, बड़ी है। आफ्टर एट ईयर्स, देखिए मैंने आपको बताया था कि जब भी आफ्टर हो बिफोर हो तो वहाँ पे क्या करना होगा, आफ्टर में क्या करना है, ऐड करना होता है, और एगो में क्या करना होता है, सब्ट्रैक्ट करना होता है। तो यहाँ पे हमें ऐड करना है, ये ध्यान रखना होगा। After eight years she will be twice, वो दुगनी हो जाएगी आ, अपनी बेटी रेखा की, ठीक है। फाइंड their present age, उनका प्रेजेंट एज बताना है। तो इस क्वेश्चन को हम सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। आपको लिखना होगा वैसे ही लैंग्वेज में, let the present age of Rekha की प्रेजेंट एज मान लेते हैं बी एक्स, ठीक है। So the present age of Mrs Goyal क्या हो जाएगा, इनका इससे कितना ज़्यादा है तो ट्वेंटी सेवन ईयर्स, तो x plus twenty seven years twenty seven हो जाएगा। उसके बाद आपको लिखना है after eight years, eight years के बाद क्या होता है, तो एट दोनों में ऐड हो जाना है, इसमें भी ऐड होगा और इसमें भी ऐड होगा, दोनों का एज क्या हो जाएगा, आठ साल ज़्यादा हो जाएगा ना आठ साल के बाद। तो क्या करेंगे, एक्स में एट ऐड करेंगे और इसमें भी एक्स में एक्स है ट्वेंटी सेवन है प्लस एट यहाँ भी ऐड करेंगे, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन में कहा गया है कि she will be twice, she किसके लिए आया है, तो शी आया है मिसेस गोयल के लिए, ठीक है। She will be twice as old as Rekha, वो रेखा का जो है वो दुगना हो जाएंगी, ठीक है। एट इयर्स के बाद रेखा का क्या हो जाएंगी, रेखा के एज की दुगनी हो जाएंगी। तो रेखा में आपको मल्टीप्लाई करना होगा टू से, ठीक है, रेखा के एज में, ना कि आपको यहाँ पे इसमें मल्टीप्लाई करना है। रेखा के एज की मल, वो क्या होगा, डबल हो जाएंगी। तो यहाँ टू से इसमें मल्टीप्लाई हो रहा है तो टू से कर लीजिए, यहाँ two x plus two into eight sixteen, और इसमें क्या हो जाएगा x plus thirty five. X की वैल्यू फाइंड करनी होगी, एक्स को इधर भेजिए, सिक्सटीन को उधर, तो टू एक्स में से एक्स जाएगा, एक्स बचेगा, और थर्टी फाइव में से सिक्सटीन जाएगा तो क्या बचेगा आपका नाइनटीन। तो ये नाइनटीन ईयर्स जो है वो किसका एज हो गया, तो आपका रेखा का एज हो गया। तो मिसेस गोयल का क्या हो जाएगा प्रेजेंट एज, आपको देखिए यहीं बता रही हूँ, नाइनटीन में आपको ट्वेंटी सेवन ऐड करना है, फोर्टी सिक्स ईयर्स, ठीक है। ये किसका एज हो गया, तो मिसेस गोयल का एज हो गया। ओके, तो आप समझ रहे हो आपको कैसे बनाना है क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए क्या है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, ये आप सॉल्व कीजिएगा। A man is four times as old as his son. एक आदमी है जो अपने सन से फोर टाइम्स ज़्यादा है, तो सन की एज मानेंगे आप एक्स और उस मैन की मान लेंगे फोर एक्स, फोर टाइम्स ज़्यादा है। आफ्टर सिक्सटीन ईयर्स दोनों में सिक्सटीन ऐड हो जाएगा, ठीक है, सिक्सटीन ऐड हो जाएगा। He will be only twice, वो ट्वाइस हो जाता है अपने सन का। सन का ट्वाइस हो रहा है तो सन में आपको दो से करना है मल्टीप्लाई, ठीक है, इधर आपको मल्टीप्लाई नहीं करना है। देखिए यहाँ पे सिक्सटीन लिखा हुआ है, फिर से लिख दे रही हूँ। तो आपका जो इक्वेशन है यही है, देख लीजिए ये आपका इक्वेशन है। इसमें आपको एक एक्स का वैल्यू निकालना है, तो एक्स का वैल्यू जो आएगा वो सन का हो जाएगा और जो फोर एक्स का वैल्यू आएगा वो उस मैन का हो जाएगा, ठीक है। तो देख लीजिए यहाँ पे अच्छे से दिख रहा है ना आपको, ये एक्स जो है वो सन का है और ये जो है उस मैन का है। लैंग्वेज आप लिख के बनाएंगे इसे, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए question number sixteen, a man is thrice as old as his son. यहाँ भी सेम है, थ्राइस करना है, ठीक है। लेकिन उसके बाद देखिए फाइव ईयर्स एगो, मतलब पाँच साल पहले, तो यहाँ पे सब्ट्रैक्ट करना होगा। Five years ago he, five years ago the man was four times as old as his son. पाँच साल पहले क्या हो जाता है, वो फोर टाइम्स हो जाता है, ठीक है, फोर टाइम्स था अपने सन का। तो इसको सॉल्व करेंगे कैसे, पहले आप लिखेंगे सन का एज और इधर आप लिख लीजिए उस मैन का एज कितना है, तो थ्राइस है, थ्राइस है मतलब तीन गुना हो गया अपने सन का। और उसके बाद कहा जा रहा है कितने साल पहले, फाइव ईयर्स अगो, तो दोनों में आपको पहले फाइव सब्ट्रैक्ट करना होगा, ठीक है। ये सन वाला है, देखिए सन का फोर टाइम्स हो रहा है तो सन में आपको फोर से मल्टीप्लाई करना है और बीच में आपको इक्वल का साइन देना होगा क्योंकि दोनों को इक्वल करना है, तभी आप इक्वेशन बनेगा ना। तो अब इसको सॉल्व कीजिएगा, four into x, four into five, minus है यहाँ पे, बीच में इक्वल है, ये सॉल्व करके आपका आंसर आ जाएगा। देख लीजिए ये फोर को आप चाहो तो आप आगे लगाओ, ज़्यादा बेटर है। अब बीच में इंटू यहाँ पे छिपा रहता है, आपको मल्टीप्लाई लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो ये आपका इक्वेशन है, इसे आप सॉल्व कर लेंगे। एक्स की वैल्यू यहाँ से फाइंड करेंगे, फिर उसके बाद थ्री एक्स करेंगे। थ्री एक्स जो आएगा वो उस मैन की एज होगी और एक्स का जो आएगा वो उस सन की एज हो जाएगी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number seventeen, after sixteen years Fatima will be three times as old as she is now. इसमें कहा जा रहा है कि सिक्सटीन ईयर्स के बाद फातिमा जो है अपनी अभी की एज की कितनी हो जाएगी, थ्री टाइम्स हो जाएगी। तो पूछ रहा है कि फाइंड हर प्रेजेंट एज, उसका प्रेजेंट एज क्या है। तो इसके लिए कैसे आप सॉल्व करोगे, आपको मान लेना है let present age of Fatima Fatima be x. तो इसमें क्या क्या कहा गया है आपका आफ्टर सिक्सटीन ईयर्स, सिक्सटीन ईयर्स के बाद क्या होगा, सिक्सटीन ईयर्स के बाद क्या होगा, तो इसमें पहले सिक्सटीन ऐड करेंगे, ठीक है, ये हो गया सिक्सटीन ईयर्स के बाद। कहा जा रहा है कि वो अभी के एज का, प्रेजेंट एज का क्या हो जाएगी, कितने टाइम्स हो जाएगी, कहा जा रहा है थ्री टाइम्स हो जाएगी। तो आपको थ्री से मल्टीप्लाई करना होगा प्रेजेंट वाले एज में। अब इस इक्वेशन को सॉल्व कर लेते हैं। थ्री एक्स में से एक एक्स जाएगा, आपका टू एक्स बचेगा, और इस तरफ आपका सिक्सटीन हो गया। टू से आपका एट टाइम्स में x is equal to eight years. Fatima की एज कितनी हो गई, तो एट ईयर्स हो गई। क्वेश्चन नंबर ये सेवनटीन था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए अब क्या है। Question number eighteen, after thirty two years Rahim will be five times. Thirty two years के बाद रहीम जो है वो फाइव टाइम्स हो जाएगा as old as he was eight years ago. जितना वो आठ, अपने आठ साल पहले की एज का वो कितना हो जाएगा, फाइव टाइम्स हो जाएगा। How old is Rahim today, तो रहीम की एज बतानी है कब की, प्रेजेंट की। तो इसे कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए आपको इक्वेशन में बता रही हूँ, आप बना लीजिएगा। Let the present age of Rahim be x मान लेना है, तो एटीन ईयर्स, थर्टी टू ईयर्स के बाद कहा जा रहा है, तो after thirty two years x plus thirty two, और उसके बाद कहा जा रहा है एट ईयर्स अगो, ठीक है, मतलब कि एट ईयर्स अगो, तो इसमें एट सब्ट्रैक्ट करना है। एट ईयर्स एगो का कितना हो जाएगा, तो फाइव टाइम्स हो जाएगा। तो ये इक्वेशन बना, इसे सॉल्व करिएगा। X plus thirty two is equal to, यहाँ फाइव से एक्स मल्टीप्लाई फाइव एक्स, फिर फाइव से आपका एट में मल्टीप्लाई होगा, बीच में माइनस आएगा, फाइव एट ज़ा फोर्टी। इसको सॉल्व करेंगे तो फाइव एक्स में से आपका एक्स एक्स वाले टर्म को एक साइड रखेंगे, क्या होगा, फाइव एक्स माइनस एक्स, और इधर आपका क्या है थर्टी टू, और ये आपका फोर्टी उधर जाके ऐड हो जाएगा, thirty two plus forty, subtract करेंगे four x is equal to seventy two. तो यहाँ पे आपका डिवाइड होके कितना आ जाएगा, फोर से ये एटीन। तो एटीन ईयर्स जो हो गया वो किसकी एज हो गई, प्रेजेंट एज हो गई रहीम की, ठीक है। रहीम की प्रेजेंट कितनी, प्रेजेंट एज क्या हो गई, तो एटीन ईयर्स। यहाँ पे ईयर्स लिख लेना, क्वेश्चन नंबर ये एटीन हो गया, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, नाइनटीन यहाँ है। A bag contains twenty five paisa and fifty paisa coins. एक बैग में ट्वेंटी फाइव पैसा और पचास पैसे के सिक्के हैं, कॉइन्स है। Whose total value is rupees thirty, जिसका टोटल वैल्यू जो है, मतलब उस बैग में जितने रुपए हैं वो कितने हैं, थर्टी रुपीज़ है। कहा जा रहा है कि if the number of twenty five paisa coin, यानी कि पच्चीस पैसे के कॉइन का जो नंबर है वो पचास पैसे का कितना है, तो फोर टाइम्स है, पचास पैसे का फोर टाइम्स है।
Whose यहाँ पे लिखा गया है ना, सॉरी इसमें twenty five four times that of fifty paisa coins. Find the number of each type of coins. मतलब पूछ रहा है कि हर टाइप के कितने कॉइन्स है, पचास पैसे के कितने सिक्के हैं और पच्चीस पैसे के कितने हैं। तो देखिए इसे सॉल्व कर रही हूँ मैं। क्वेश्चन नंबर ये आपका नाइनटीन है, अच्छा क्वेश्चन है। आपको लिखना होगा पहले let the number of fifty paisa coins, मान लिया कि फिफ्टी पैसा कॉइन्स का जो नंबर है बी एक्स है, तो आपका जो ट्वेंटी फाइव पैसा कॉइन्स होगा वो कितना होगा, ट्वेंटी फाइव पैसा का कॉइन्स कितना हो जाएगा, तो इसका फोर टाइम्स है। So the number of twenty five paisa coins क्या हो जाएगा इसका फोर टाइम्स, तो twenty five into four times into four से एक्स में मल्टीप्लाई होगा, ट्वेंटी फोर सॉरी ट्वेंटी फाइव नहीं लिखना यहाँ पे फोर टाइम्स है ना, बाद में करना है वो फोर एक्स, इसका क्या है फोर टाइम्स है, तो एक्स में फोर से मल्टीप्लाई ये हो गया आपका फोर एक्स। अब आपका क्वेश्चन के अकॉर्डिंग क्या कहा जा रहा है कि इन दोनों का जो वैल्यू है, टोटल वैल्यू जो है वो कितना है, थर्टी रुपीज़ है। तो ये सब पैसा था ना आपका, ट्वेंटी फाइव पैसा कितना है तो फोर एक्स है, फिफ्टी पैसा कितना है तो एक्स है। तो इसे जब आप रुपीज़ में चेंज करोगे तो क्या होगा, पहले ये फिफ्टी, फिफ्टी पैसा का कॉइन है तो फिफ्टी इंटू एक्स, फिफ्टी पैसा का ये एक्स कॉइन है तो फिफ्टी इंटू एक्स, इसको रुपीज़ में चेंज करेंगे तो हमें हंड्रेड से डिवाइड करना होगा। पैसा से रुपीज़ में चेंज करने के लिए हंड्रेड से डिवाइड, फिर प्लस। अब देखिए यहाँ पे ट्वेंटी फाइव पैसा का फोर एक्स कॉइन, मतलब फोर एक्स इस मतलब फोर एक्स है इसके सिक्के, तो क्या करेंगे ट्वेंटी फाइव में फोर एक्स से मल्टीप्लाई किया, लेकिन हमें इसे किस में चेंज करना है, रुपीज़ में, तो हम हंड्रेड से डिवाइड करेंगे, इक्वल करेंगे कितना थर्टी, क्योंकि रुपीज़ में था थर्टी तो इसलिए हमने इसे रुपीज़ में चेंज किया। अगर ये पैसा में होता तो बस हम इतना ही सिर्फ मल्टीप्लाई करते और ये हंड्रेड की ज़रूरत नहीं होती। अब देखिए कौन कौन कैंसिल हो रहा है, फिफ्टी से टू टाइम्स में फिफ्टी फोर ज़ा, और यहाँ से फोर, ये वाला फोर, फोर फोर कैंसिल, तो यहाँ पे सिर्फ एक्स बचा है और यहाँ पर आपका एक्स और नीचे two, x by two plus इसमें क्या बचा x is equal to thirty. ये इक्वेशन सॉल्व करना x plus x by two, तो इसको जब सॉल्व करेंगे, देखिए यहाँ लिख रही हूँ, इसमें ये हो जाएगा आपका थ्री एक्स बाई टू, ये आपका सॉल्व करने पर आएगा थ्री एक्स बाई टू और इधर आपका है थर्टी। अब टू वहाँ जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा क्योंकि टू डिवाइड में है, तो टू से मल्टीप्लाई होगा तो सिक्सटी हो जाएगा ना। इधर आपका सिर्फ क्या बचेगा three x, three x is equal to sixty. अब देखिए थ्री से कट जाएगा कितने टाइम्स में, ट्वेंटी टाइम्स में, है ना, ट्वेंटी टाइम्स में कैंसिल हो गया, तो x का जो वैल्यू हो गया वो ट्वेंटी, मतलब x क्या था तो पचास पैसा था, तो पचास पैसे कितने सिक्के हो गए ट्वेंटी। तो इसी तरह से ट्वेंटी फाइव पैसा कितने सिक्के हो गए ट्वेंटी मल्टीप्लाई फोर, इधर लिख रही हूँ मैं शॉर्ट में एट्टी। तो ये आपके ट्वेंटी फाइव पैसे के और ये आपके ट्वेंटी, फिफ्टी पैसे के कॉइन्स के नंबर्स हैं। ठीक है, आप एक लाइन इसे नेक्स्ट में आप ऐड करके लिख सकते हो, the number of fifty paisa coins twenty और the number of twenty five paisa coins is eighty. Okay, आप समझ पा रहे हो, आपको ये करना होगा नेक्स्ट लाइन में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए, question number twenty, five times the price of a pen is rupee seventeen more than three times its price. इसमें कहा जा रहा है कि किसी पेन के प्राइस का फाइव टाइम्स जो है उस पेन के प्राइस के थ्री टाइम्स से सेवनटीन मोर है, सेवनटीन क्या है, ज़्यादा है। ये आपका इक्वेशन बना। अब आप इस इक्वेशन को सॉल्व कर सकते हैं, मैंने इक्वेशन लिख दिया है, आप यहाँ पे लिख लेना, let the price of a pen be x. ठीक है, एक्स हो गया, तो ये आपका इक्वेशन बना, इसको सॉल्व कीजिएगा, कर लेती हूँ मैं। फाइव एक्स में थ्री एक्स आएगा, टू एक्स, इधर आ गया सेवनटीन, टू एक्स, टू से आपको सेवेंटी, सेवनटीन में डिवाइड करना है, तो क्या आ जाएगा आपका एट पॉइंट फाइव जीरो, मतलब आठ रुपये पचास पैसा। ठीक है, ये रुपीज़ में आपका आ गया, तो यही आपका पेन का प्राइस हो गया। ओके, मैंने बता दिया है, ये क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी था। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन अच्छा क्वेश्चन है। The number of boys in a school is three hundred thirty four more than the number of girls. कहा जा रहा है कि किसी स्कूल में जो है बॉयज़ का जो नंबर्स है, बॉयज़ की जो संख्या है वो गर्ल्स से थ्री हंड्रेड थर्टी फोर क्या है, ज़्यादा है, मोर है। अगर टोटल स्ट्रेंथ जो है उस स्कूल की वो इतनी है, मतलब टोटल जो स्कूल में स्टूडेंट है वो इतने हैं फाइव हंड्रेड सेवेंटी टू, तो पूछ रहा है कि find the number of girls, girls की कितनी संख्या है स्कूल में। ठीक है, तो इसमें आपको इक्वेशन जो है वो लिख लीजिए आप, आप सॉल्व कीजिएगा। आप मान लेना पहले let the number of girls be x मान लिया, तो एक्स हो गया गर्ल्स और बॉयज़ का कितना था तो x plus three hundred thirty four. Boys, ये गर्ल्स एक्स है और बॉयज़ कितने हैं तो इसमें थ्री हंड्रेड थर्टी फोर ज़्यादा है। यहाँ पे मैंने एक लाइन नहीं लिखा, द नंबर ऑफ बॉयज़ क्या है तो x plus three hundred thirty four और टोटल स्ट्रेंथ मतलब टोटल जो हुआ दोनों का टोटल मतलब ऐड करने पर कितना आ रहा है फाइव सेवन टू।
हम्म अब यहाँ पे क्या करते हैं, ऐड करते हैं, टू एक्स हो जाएगा ये, और इधर आपका प्लस में three thirty four is equal to five seventy two. अब इसको आप सॉल्व कर सकते हो, एक्स की वैल्यू निकालिए, एक्स की वैल्यू जो आएगी वो गर्ल्स की, गर्ल्स के नंबर्स हो जाएंगे, ठीक है। तो ये आपका इस तरह से ट्वेंटी वन भी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, ये मैं बताऊंगी, बाकी आप ये सब सॉल्व कर लेना, सेम है इसी के जैसा। The length of a rectangular park is three times its breadth. कहा जा रहा है कि किसी रेक्टेंगुलर, रेक्टेंगुलर ऐसा होता है, रेक्टेंगुलर पार्क जो है उसका जो लेंथ है वो इसके ब्रेथ के, ब्रेथ मतलब चौड़ाई, ये होता है लंबाई एल और ये होती है इसकी ब्रेथ चौड़ाई, चौड़ाई की कितनी है तो थ्री टाइम्स है, थ्राइस है मतलब तीन गुना है। If the perimeter of the park, perimeter का मतलब समझ रहे हो, इसका चारों तरफ जो होता है, चारों साइड मिला के ये पेरीमीटर होता है। तो पेरीमीटर कितना है तो वन सिक्सटी एट है। तो कहा जा रहा है कि फाइंड इट्स डायमेंशन, डायमेंशन मतलब एल बताना है, एल क्या होगा और बी क्या होगा, लेंथ क्या होगा और ब्रेथ क्या होगा। तो पहले पेरीमीटर का फॉर्मूला आपको याद होगा, आपने पढ़ा होगा कि पेरीमीटर ऑफ आ रेक्टेंगल क्या होता है, two into L plus B, two into लंबाई प्लस चौड़ाई, ये होता है पेरीमीटर का, ठीक है। रेक्टेंगुलर का पेरीमीटर ये होता है। अब इसमें आपको मानना क्या है, लेट बी, एक second, let the breadth of the rectangle be x, x centimetre मान लेते हैं क्योंकि सेंटीमीटर में लिखा गया था, देख लेती हूँ सेंटीमीटर नहीं है आपका, ये मीटर में है, यहाँ पे मीटर कर लेंगे। नेक्स्ट वाले में सेंटीमीटर है, मीटर हो गया ये, ठीक है। अब उसके बाद कहा जा रहा है तो लेंथ आपको क्या हो जाएगा, length, so length is equal to length कितना है, इसमें कहा जा रहा है कि लेंथ क्या है इसका थ्री टाइम्स है, थ्राइस है, तो इसका थ्राइस थ्री मीटर हो गया, ठीक है। अब इसमें कहा क्या जा रहा है, इन दोनों का पेरीमीटर दिया गया है, तो पेरीमीटर मतलब two into L plus B करके लगाएंगे, टू इंटू एल कितना है तो थ्री हो गया, थ्री एक्स, सॉरी यहाँ पे एक्स भी हो जाएगा, थ्री इंटू एक्स और प्लस ब्रेथ कितनी है तो एक्स है, तो एक्स देंगे ब्रेथ की जगह पे, ब्रैकेट बंद इक्वल, इसका जो पूरा पेरीमीटर है वो कितना है वन सिक्स एट, ये देखिए वन सिक्स एट, ये आपका इक्वेशन हो गया। यही इक्वेशन आपको सॉल्व करना है, ठीक है। मैं ऊपर वाला ये इरेज कर रही हूँ, आपने फॉर्मूला लिख लिया होगा, ठीक है। अब यहाँ हम सॉल्व कर लेते हैं।
मल्टीप्लाई करेंगे ये तो आपका फोर एक्स हो जाएगा, four x multiply two, four two ज़ा एट एक्स आ गया, और उधर आपका क्या हो गया वन सिक्सटी एट, एट से आपका एट टू ज़ा एट वन ज़ा, मतलब जो ब्रेथ हो गई, ब्रेथ कितनी है वो कितनी है आपकी ट्वेंटी वन, ठीक है। तो लेंथ कितनी हो जाएगी इसकी, थ्री टाइम्स है ना, length is equal to three multiply twenty one, क्या आ गई सिक्सटी थ्री, ये मीटर में आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपका आंसर ये लेंथ और ये ब्रेथ, यही आपको बताना था। डायमेंशन क्या होता है, लेंथ और ब्रेथ होता है, ठीक है। आप समझ पाए हो। ऐसे ही आपको question number twenty three and twenty four same as इसी के जैसा है, सॉल्व करना है आपको, ठीक है। तो आपका ये चैप्टर नाइन कंप्लीट हो गया है। अब हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे। Thank you and have a good day.